हेलो एवरीवन, मैं Vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, हमारे इस वीडियो का मेन मोटिव ये रहेगा कि हम अपने Exam के लिए तैयारी कैसे करें MHI 03 का, जिससे हमारे Exam में अच्छे नंबर बने। इस वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं कि MHI 03 के लिए हमें तैयारी कैसे करनी है, कहाँ से हम तैयारी करें, कौन से स्टडी मटेरियल का उपयोग करें, साथ साथ में हमें वीडियो कौन सी देखनी है, कहाँ से देखनी है, जिसके बेसिस पे हमारे अच्छे नंबर बन सकते हैं। और साथ में ही हम इस वीडियो के अंदर में पूरे बुक का डिटेल में एनालाइज भी करने वाले हैं कि हर एक यूनिट में कितने लेसन्स हैं, हर एक लेसन में कौन से टॉपिक हैं और किस टॉपिक को हमें विशेष ध्यान देना है जिसके बेसिस पे हम अच्छे से तैयारी करके अच्छे नंबर ला सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी मैं ई ज्ञान कोश की साइट पर हूँ। यहाँ से आप कोई भी बुक की सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हो। IGNOU का ही एक पार्ट है, फ्री में मिलता है। यहाँ से कोई भी बुक की कोई भी सॉफ्ट कॉपी चाहिए आपको, अगर आपके पास बुक नहीं है स्टडी करने के लिए तो यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो ई ज्ञान कोश की साइट से। अगर हम अपनी बुक MHI 03 के बारे में बात करें तो इस बुक का नाम इतिहास लेखन हिस्टोग्राफी। यहाँ पर हम सीखते हैं कि इतिहास को कैसे लिखा जाता है, history को कैसे बनाया जाता है, कैसे लिखा जाता है, कैसे तैयार किया जाता है। आप कोई भी टॉपिक पढ़ते हो, हड़प्पा सभ्यता पढ़ते हो, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ते हो, कोई भी एक टॉपिक पढ़ते हो, क्या उसी तरीके से था वो टॉपिक? बिल्कुल भी नहीं। उसका एक रूप दिया गया कि पहले कौन सी घटना घटी, उसके बाद में कौन सी घटना घटी, इस घटना का कारण क्या है, इस घटना का परिणाम क्या निकला, ठीक है, इसका इंपैक्ट कहाँ कहाँ पड़ा, ये सारा कुछ एक तैयार करके आपको लिख कर दिया गया। तो उस लिखने के पूरे जो तरीका है ना, प्रोसेस है, उसको हम इतिहास लेखन कहते हैं। इतिहास कैसे लिखा जा चुका है, कैसे लिखा जाएगा, किस तरीके से लिखा जाता है, इसके बारे में इस बुक के अंदर में हम पढ़ने वाले हैं। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं पूरे बुक के अंदर में डिटेल एनालाइज करके कि कौन-कौन से चैप्टर है, कौन-कौन से यूनिट है और कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने चाहिए। दोस्तों, जो हमारा सबसे पहला यूनिट आता है जिसका नाम है इतिहास का परिचय, बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है। इसके अंदर में टोटल आप चार चैप्टर को देखोगे और चारों चैप्टर इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मान के चलो कि इतिहास कैसे लिखा जाता है, एक बेसिक कॉन्सेप्ट जो होता है वो आपको समझ में आ जाता है। टोटल इसके अंदर में आप चार टॉपिक को पढ़ते हो, चारों टॉपिक इंपॉर्टेंट है। पहला जो चैप्टर आता है जिसको हम कहते हैं जनरलाइजेशन, सामान्यीकरण, ठीक है। जनरलाइजेशन सामान्यीकरण के अंदर हम पढ़ते हैं कि किस तरह से टॉपिक तैयार किया जाता है, एक सामान्यीकरण, एक नजरिया क्या होता है वो आपको समझ में आता है। दूसरा टॉपिक आपका आता है कारण कार्य संबंध। कारण कार्य संबंध क्या होता है, ये थोड़े अजीब गरीब नाम है, आपको लगे यार history पढ़ रहे हो क्या पढ़ रहे हो, पर ये जो चारों टॉपिक है ना, ये चारों टॉपिक आपको ये बताता है कि इतिहास कैसे लिखा जाता है और इतिहास लिखते समय किन बातों का ध्यान रखा जाता है। पहला टॉपिक सामान्यीकरण, दूसरा टॉपिक कारण कार्य संबंध। कारण कार्य संबंध मतलब क्या, कोई भी घटना घटी तो उसका इंपैक्ट क्या था, कारण क्या था, उसका संबंध किस प्रकार का था कार्य से, ठीक है। हर एक घटना का संबंध कारण से होता ही होता है, उसका इंपैक्ट क्या था, किस तरह से था, किस तरह से कारण का कार्य से संबंध है, वो हमें समझ में आ जाता है, ठीक है। तीसरा टॉपिक आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है वस्तुपरकता। वस्तुपरकता होता है क्या है, किस तरह से सीक्वेंस में घटना को तैयार किया जाता है, ठीक है, क्या इंपैक्ट रहा, किस तरह से सीक्वेंस में तैयार किया गया, कौन सी घटना किस तरह से घटी, ठीक है, उसका कारण, प्रभाव, सारा कुछ यहाँ पे कंक्लूजन के साथ में हम वस्तु परकता के अंदर में देखते हैं, ठीक है। और चौथा जो टॉपिक आता है आपका इस यूनिट के अंदर में, जहाँ पे हम बात करते हैं इतिहास, विचारधारा और समाज के बारे में, जिसमें हम बोलते हैं कि इतिहास को प्रभावित करने वाली विचारधाराएं कौन कौन सी हैं, कौन सी ऐसी विचारधाराएं जो इतिहास को इम्पैक्ट करती हैं, ये पढ़ते हैं। ये वाला तो कुछ खास नहीं रहता चैप्टर पर, तीनों जो टॉपिक हैं ऊपर के, सामान्यीकरण, कारण कार्य संबंध और वस्तु परकता, तीनों में से एक ना एक टॉपिक आपके Exam के अंदर में डेफिनेटली आता है, हर बार आता है, क्योंकि ये टॉपिक बेस है आपके इतिहास लेखन के सब्जेक्ट का, ठीक है। अगर आपको ये बेस नहीं पता तो आप history लिख नहीं सकते, history का कोई पैरा नहीं लिख सकते। कोई अगर कभी आपको किसी घटना को कवर करने के लिए भेज दिया गया कभी किसी मीडिया के थ्रू या कभी भी जहाँ पे भी आप वर्क करते हो, तब आप उसको नहीं लिख सकते, क्योंकि ये बेस माना जाता है, ठीक है। अगले यूनिट की अगर हम बात करें तो सेकंड यूनिट के अंदर हम बात करते हैं पूर्व आधुनिक परंपराएं। परंपराएं भाई क्या हैं, कल्चर किस तरह के हैं। तो ये देखो यहाँ पे हम बात करते हैं यूनानी रोमन परंपराओं के बारे में कि वहाँ पर किस तरह से इतिहास लेखन लिखा गया। इतिहास लेखन के जो यूनानी रोमन परंपराएं थे उसके बारे में यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। यूनानी इतिहासकारों का जो इतिहास लेखन का उद्देश्य था, मोटिव क्या था भाई। आज इतिहास लिखा जाता है या इतिहास लिखा जा चुका है, जो भी इतिहासकार था, जैसे हम पढ़ते रोमिला थापर भारत के इतिहासकार हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे इतिहासकार हैं, उनके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो इतिहासकारों के द्वारा इतिहास लिखने का मेन मोटिव क्या होता है, सबसे पहले तो अपने history को समझना, अपने जो पास्ट में जो गलतियां की हैं या जो भी घटनाएं घटी हैं उसको समझना, ठीक है, कोई जो भी घटना घटी है, किस तरह का सीक्वेंस रहा, किस तरह का इंपैक्ट रहा, उसको समझने के लिए हम लिखते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर हम बात करते हैं यूनानी इतिहासकारों का इतिहास लेखन का उद्देश्य क्या था, मोटिव क्या था, वो यहाँ पर टॉपिक आता है पहले चैप्टर के अंदर में इस यूनिट के। इस यूनिट के अगर आप दूसरे चैप्टर की बात करोगे तो वहाँ पे पारंपरिक चीनी जो इतिहास लेखन था वो किस तरीके से लिखा जाता था उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, चीन के इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। इसके अंदर में एक ही टॉपिक आता है कन्फ्यूशियसवाद का आता है कि कन्फ्यूशियसवाद है क्या, एक तरह से विचारधारा, चीनी विचारधारा है कन्फ्यूशियसवाद, जिसके अंदर में हम मानवतावाद के बारे में बात करते हैं कि मानवतावाद का इंपॉर्टेंस क्या है, केंद्र बिंदु मनुष्य को क्यों माना जाता है, मतलब मनुष्य को केंद्र बिंदु में रखकर वहां पर मानवतावाद के बारे में बात करते हैं। ईश्वर और देवी शक्ति का क्या रूप है, किस तरह से वर्क करता है, ठीक है, और ईश्वर और देवी शक्ति को मानने से इनकार करना, मतलब कुछ चार पांच पॉइंट्स के ऊपर में पूरा कन्फ्यूशियसवाद वर्क करता है और यहाँ पे हम उसके बारे में बात करते हैं। चीनी इतिहास लेखन के विकास किस प्रकार से हुआ, पारंपरिक इतिहास लेखन किस प्रकार का, ये भी इसके अंदर में टॉपिक्स यहाँ पर आ जाते हैं और कवर होते हैं। नॉर्मल से बात यह है कि इस यूनिट के अंदर में जो सेकंड चैप्टर के अंदर में जो चैप्टर क्वेश्चन बनता है वो चीनी इतिहास लेखन के ऊपर में आता है, जिसमें अगर आप कन्फ्यूशियसवाद पढ़ लोगे तो चीनी इतिहास लेखन क्लियर हो जाएगा, अगर चीनी इतिहास लेखन पढ़ लोगे तो कन्फ्यूशियसवाद क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर में जो तीसरा चैप्टर बनता है जिसमें हम बात करते हैं प्राचीन भारत के इतिहास लेखन की परंपराएं। भारत के अंदर में जो प्राचीन भारत की अगर हम बात करें तो उस समय पे इतिहास लेखन किस तरह से लिखा जाता था, उसको लिखने का सोर्स क्या था, किस तरीके से उसको एक्सप्लेन किया गया, उसके ऊपर में टॉपिक आता है। एक टॉपिक बन जाता है कई बार Exam के अंदर में कि प्राचीन भारत के इतिहास लेखन की परंपराएं बताओ। तो देखो कई बार तो जो इतिहासकार रहे हैं वो भारत के संदर्भ में नकारते हैं इस चीज़ को कि भारत का कोई अपनी history है नहीं, ठीक है, वो ये मानकर चलते हैं क्योंकि हमारे इतिहास के अंदर में कहीं पर भी डेट मेंशन नहीं है, कहीं पर दिन तारीख मेंशन नहीं है कि इस दिन को ये घटना घटी, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं अठारह सौ सत्तावन को ये वाली अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, अठारह सौ सत्तावन को इतने मार्च इतने तारीख को ये विद्रोह हुआ।
पर भारतीय संदर्भ में अगर आप कोई घटना को स्टडी करते हो तो ये नहीं मिलता। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि हम युगों में उसको ट्रांसलेट करते हैं, युग में, कि द्वापर युग, सतयुग, त्रेता युग, ठीक है, इस तरह से हम युग में, जनरेशन में हम इसको काउंट करते थे कि ये वाला युग चल रहा है, ठीक है, जिसके कारण से उनको प्रॉपर डेट का आइडिया नहीं मिल पाता है। दूसरी चीज़ ये क्या होता है कि हम काल नक्षत्र देखकर हम बात करते थे कि इस काल नक्षत्र में ये चीज़ें होने वाली हैं। अगर आपने असुर मूवी अभी देखा होगा, जो वेब सीरीज चल रही है, उसके अंदर में देखने के लिए मिलता है आपको अश्वनी नक्षत्र। तो किस तरह से वो नक्षत्र के बेसिस पर, नक्षत्र के बेसिस पर वो बता देते हैं कि इस डेट के अंदर में ये नक्षत्र पड़ रहा है और इस पर वो हमला करने वाला है, ठीक है। तो हम उस टाइम पीरियड पर नक्षत्र के बेसिस पे, मतलब इतने एडवांस हो चुके थे कि हमें डेट की जरूरत नहीं थी, नक्षत्र के बेसिस पे हम डेट, डेट तारीख और पूरी घटना को हम करते थे। बट जो इतिहासकार थे, जो भारत के इतिहास को लिख रहे थे, उनको ये चीज़ें समझ में नहीं आई, जिसके कारण से वो ये मानकर चलते हैं कि हमारा इतिहास प्रॉपर नहीं था। इतिहास की अगर हम बात करें तो हमारे पास बहुत सारे ग्रंथ भी हैं जिसके अंदर में महाभारत, रामायण ये आते हैं, ठीक है, ऋग्वेद जो हमारे उपनिषद है, सोलह अठारह उपनिषद है, उनकी बात कर सकते हैं हम, और भी जो ग्र-, स-, मतलब ग्रंथ है, मनुस्मृति और बहुत सारी स्मृतियाँ, उनके बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं। तो बहुत सारे ग्रंथ हैं जिनके बेसिस पे हमारे भारत के इतिहास के बारे में जानकारी हमें मिलती है, ठीक है। अगले यूनिट की ओर बढ़ते हैं। अगले यूनिट के अंदर हम बात करते हैं पूर्व आधुनिक परंपराएं, जो पहले से चलती हुई कुछ परंपराएं थी, किस तरह की थी परंपराएं टू के बारे में हम बात करें तो मध्यकालीन इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं कि जो मध्यकालीन इतिहास लेखन था वो किस प्रकार का था। कुछ खास इसमें चैप्टर में वो क्वेश्चन ही बनते हैं, बट अगर नॉर्मल अगर देखा जाए इस चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन रहता है तो मध्यकालीन यूरोप में इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखा जा रहा था, किस तरह से इतिहास लिखा जाता था मध्यकालीन यूरोप में, वो आ जाता है। धार्मिक आधार पर इतिहास किस तरह से लिखा जा रहा था, धर्मनिरपेक्ष के आधार पर इतिहास किस तरह से लिखा जा रहा था, ये कुछ टॉपिक्स रहते हैं जो इसके इस यूनिट के पहले चैप्टर के अंदर में आप पढ़ सकते हो। इस यूनिट का जो दूसरा चैप्टर आता है जिसके अंदर हम बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास लेखन अरबी और फारसी, ठीक है, अरबी और फारसी के अंदर में मध्यकालीन के अंदर में इतिहास कैसे लिखा गया इसके बारे में आ जाता है कि अरबी इतिहास लेखन की परंपरा बताइए, फारसी इतिहास लेखन की परंपरा बताइए, ये रहता है। कुछ खास पीछे कुछ क्वेश्चंस देखे नहीं गए Exam के अंदर में पूछते हो, बट फिर भी आप रफली इसको स्टडी कर सकते हो। अगले चैप्टर के अंदर मैं बात करूँ तो चैप्टर नंबर टेन, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास लेखन के इंडो पर्शियन जो तरीका था उसके बारे में। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार Exam में देखा जाता है और थोड़ा अजीब सा साउंड करता है ना क्वेश्चन, तो कई बार टीचर भी इसको पूछता है। इंडो पार्शियन इतिहास लेखन का तरीका क्या था, इंडो पार्शियन इतिहास किस तरह से लिखा जाता था, जिसमें इंडो इंडिया का और पर्शियन का जो इतिहास लेखन का जो सम्मेलन है जो पूरा मिलाकर लिखा जाता था उसके बारे में हम बात करते हैं। तो किस तरीके से लिखा गया, क्या इतिहास रहा, उसके बारे में यहाँ पे आप बताओगे। इसके बाद चैप्टर नंबर इलेवन जो अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर फोर इस यूनिट का, जहां पे हम बात करते हैं स्थानीय स्थान इस इतिहास लेखन के बारे में। स्थानीय इतिहास लेखन किस प्रकार का है, मौखिक इतिहास लेखन किस प्रकार का है। भारत के इतिहास के अंदर में ज़्यादातर जो इतिहास है वो मौखिक है, कहानियों किस्सों के बेसिस पे है कि राम जी ने ये किया, उसके कोई लिखित स्रोत उस प्रकार से उपलब्ध नहीं है। मतलब मैं राम जी के बारे में नहीं बात कर रहा, ज़्यादातर किस्से कहानियों के ही बेसिस पे भारत के अंदर में इतिहास देखा जाता है। मौखिक आधार पर जो स्थानीय इतिहास लेखन अंदर में आप पढ़ोगे तो मौखिक इतिहास लेखन क्या होता है, जैसे माउथ जो स्टोरी बेसिस पे बनती है ना इतिहास, कि उसने ये वाला घटना घटी, ये वाला चीज़ हुआ ऐसा, तो उसको मौखिक इतिहास हम कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
अगला यूनिट की हम बात करें यूनिट फोर, जिसके अंदर हम बात करते हैं आधुनिक काल में इतिहास लेखन की दृष्टियां क्या थी, आधुनिक काल में किस प्रकार का इतिहास लिखा गया। आधुनिक काल के अंदर में अगर आप इतिहास लेखन की बात करोगे तो यहाँ पर कुछ नए विचारधारा उत्पन्न होती हैं और ये जो यूनिट है यूनिट नंबर फोर वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको मार्क करके रख लीजिएगा, इसके अंदर में से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। यूनिट फोर को आपको ध्यान से पढ़ना है। यहाँ पर सबसे पहला जो आ, मतलब चैप्टर बनता है आधुनिक काल का इतिहास लेखन की दृष्टियों के अंदर में, सबसे पहला चैप्टर बनता है प्रत्यक्षवादी परंपराओं के बारे में। प्रत्यक्षवादी परंपरा क्या है, प्रत्यक्षवादी परंपरा के अंदर में अगस्त्य कौंत की जो विचारधारा थी वो किस प्रकार की है, किस तरह से प्रत्यक्षवादी परंपरा इतिहास लेखन के अंदर में एक रेवोल्यूशन का काम करते हैं वो आपको डिफाइन करना होता है। एक प्रत्यक्षवादी परंपरा का टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, आ जाता है। इसके बाद इस यूनिट का जो आपका तेरहवां चैप्टर है, सेकंड चैप्टर, जिसके अंदर हम बात करते हैं सशस्त्रीय मार्क्सवाद परंपरा क्या है। ठीक है, शास्त्रीय मार्क्सवाद परंपरा के अंदर में, मार्क्सवादी परंपरा के अंदर में किस तरह से इतिहास लिखा जाता था, मार्क्सवादी और समाजवादी विचारधारा किस प्रकार से इतिहास के लिखने में मदद करती थी, किस प्रकार से उनका कॉम्बिनेशन इतिहास को लिखने में सहायता प्रदान करती थी, ये आ जाता है। इसका जो फोर मतलब थर्ड चैप्टर आप देखोगे, ठीक है, इस यूनिट का, यूनिट फोर का, जिसमें हम बात करते हैं अनाल स्कूल की। अनाल स्कूल क्या है, अनाल स्कूल की विचारधारा किस प्रकार की थी, जिसमें लुई फेवरिक करके जो इतिहासकार थे, मार्क ब्लॉक और लुई फेवरिक, उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में, ठीक है, अनाल स्कूल की स्थापना करी और वहाँ से अनाल स्कूल की एक विचारधारा आती है। एक स्कूल था जिसके अंदर में एक इतिहासकारों का ग्रुप था जो एक पब्लिकेशन करते थे, मतलब एक बुक छापते थे, जिसके बेसिस पे नई नई जो आधुनिक विश्व के अंदर में किस तरह की विचारधारा चल रही है, क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, क्या किस तरह से चल रहा है, उसके बारे में वो बोलते थे। तो ये अनाल स्कूल का टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो मतलब यूनिट फोर के अंदर में आपको दो टॉपिक जरूर पढ़ने चाहिए, एक तो प्रत्यक्षवादी परंपरा का और दूसरा यहाँ पे अनाल स्कूल की विचारधारा का, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं। यूनिट फिफ्थ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम बात करते हैं आधुनिक काल में इतिहास लेखन की दृष्टियों के बारे में। ये दूसरा यूनिट आ जाता है, फोर्थ यूनिट का दूसरा पार्ट आ जाता है। ये यूनिट भी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में सबसे पहला जो चैप्टर आता है कि हाल के मार्क्सवादी दृष्टिकोण, जो नए नए मार्क्सवादी दृष्टिकोण है वो क्या है, पश्चिमी मार्क्सवादी दृष्टिकोण क्या है, मार्क्सवाद क्या है वो बताइए। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवाद का क्या इंपैक्ट रहा, जैसे मार्क्सवाद ने कल्पना करी कि ये इस तरह से इंपैक्ट नहीं रहेगा, द्वितीय विश्व युद्ध नहीं होगा, लोग शांति से रहेंगे, क्या रहेगा, ये सारा कुछ चला, पर द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, वहां पे मार्क्सवादी कैसे बढ़ता चला गया उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। पांचवी यूनिट के अंदर में जो आपका दूसरा चैप्टर बनता है उसके अंदर में हम बात करते हैं कि आधुनिकतावाद का जो हस्तक्षेप था किस प्रकार से था, उत्तर आधुनिकतावाद के बारे में हम बात करते हैं। उत्तर आधुनिकतावाद होता है क्या है, विकसित समाज है क्या, ठीक है। उत्तर आधुनिकतावाद का चैप्टर भी जो इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन कई बार बनता है, ठीक है। उत्तर आधुनिकतावाद में मिशेल फूफे, जेक दरीदा देरीदा के बारे में हम पढ़ते हैं। मिशेल फूफे कौन थे, जेक फरीदा दरीदा कौन थे, उन्होंने आधुनिक उत्तरता उत्तर आधुनिकतावाद के बारे में क्या कहा, उत्तर आधुनिकतावाद किस तरह से रोल करता है, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। उत्तर आधुनिकतावाद आप इस तरह से समझो ना, एक आधुनिकतावाद का एक पूरा काल था, आधुनिक काल था पूरा, जहाँ पे मॉडर्नाइजेशन पूरा चल रहा था, एकदम चरम पे था। उसके बाद में जब वो धीरे धीरे खत्म होता चला गया तो उसका पोस्ट एज निकला, जहां पे उत्तर आधुनिकतावाद के तौर पे हम उसको बोलते हैं कि जहां पर उसकी कमियां थी, क्या चीजें किस तरह से डेवलप हुई, किस तरह से विकसित हुई, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करके चलते हैं।
तो आधुनिकतावाद तथा उत्तर आधुनिकतावाद में अंतर क्या है, ये भी एक टॉपिक रहता है। और पीछे जब ये Exam में आया हुआ था तो बहुत सारे बच्चों ने इस टॉपिक को छोड़कर आए थे कि आधुनिकतावाद तथा उत्तर आधुनिकतावाद में क्या डिफरेंस है। दोनों काल मतलब एक के एंड होने के बाद दूसरा काल की शुरुआत होती है जिसको हम उत्तर आधुनिकतावाद बोलते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अगला जो हमारा यूनिट है, यूनिट नंबर यहाँ पे मतलब एक और दो, सॉरी इस यूनिट के अंदर में दो लेसन और आते हैं। जो हमारा लेसन नंबर फोर है यहाँ पे, इस थर्ड है इस यूनिट का सत्रहवां लेसन, जिसमें हम बात करते हैं इतिहास में लिंग भेद। भाई क्या लगता है आपको इतिहास के अंदर में भी लिंग भेद किया जाता होगा? लिंग भेद मतलब क्या, लड़का लड़की किस तरह से? तो महिलावादी इतिहास लेखन, ठीक है, महिलावादी इतिहास लेखन जहाँ पे महिलाओं के प्रोस्पेक्टिव पे हम बात करते हैं, जो फेमिनिज्म वाला आपने सुना होगा, ठीक है, नारीवादी फेमिनिज्म, महिलावादी। तो महिलावादी इतिहास लेखन किस प्रकार का है देखोगे आप भारत के इतिहास के अंदर में या कहीं का भी इतिहास का देखोगे आप, हिस्ट्री की बात करोगे तो वहाँ पे महिलाओं का इंटरेस्ट बड़ा कम रहा इतिहास लेखन के अंदर में, या फिर उनको उस तरह का जगह नहीं दी गई, उनके टॉपिक को उस तरह से कवर नहीं किया गया, जबकि महिलाओं का इतिहास बहुत विस्तृत माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे महिलावादी इतिहास लेखन क्या है, ये एक टॉपिक रहता है लिंग भेद वाले चैप्टर के अंदर में। इसके बाद में चैप्टर नंबर 18 जो इस यूनिट का आता है, जहाँ पे हम बात कहते हैं कि इतिहास में नस्ल भेद, नस्ल भेद वाला सुना है ना, गोरा काला नस्ल भेद, तो नस्ल भेद वाला, तो इसके अंदर में आ जाता है कि भारत में नस्ल का सिद्धांत क्या है इतिहास लेखन के अंदर में, वो बताइए। औपनिवेशिक पर संप्रभुता के अंदर में नस्ल की अवधारणा क्या रहेगी वो बताइए। तो दो टॉपिक बनते हैं, एक तो भारत का नस्ल सिद्धांत और दूसरा औपनिवेशिक संप्रभुता के अंदर में जो नस्ल का अवधारणा है उसके बारे में। ये दो टॉपिक बनकर आ जाते हैं और दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगले यूनिट की ओर बढ़ते हैं। अगला यूनिट हमारा कहता है कि भारत भारतीय इतिहास लेखन के लेखन की विभिन्न दृष्टियां और विषय के बारे में बताते हैं कि इतिहास लेखन की अलग अलग दृष्टियां क्या हैं भारत के इतिहास लेखन के अंदर में। तो यहाँ पे जो पहला चैप्टर बनकर आता है आपका आता है उपनिवेशवादी इतिहास लेखन क्या है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है और पहला चैप्टर भी आपका। दूसरा चैप्टर बनकर आता है राष्ट्रवादी इतिहास लेखन क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके अंदर में। यहाँ पे आ जाता है राष्ट्रवादी इतिहास लेखन किस प्रकार का है, किस तरह से राष्ट्रवादी के द्वारा इतिहास को लिखा गया। राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के अंदर में मेनली क्या था कि अपने राष्ट्र को इंपॉर्टेंट दी गई, अपनी कंट्री को इंपॉर्टेंट दी गया, उसके अंदर में अपनी कंट्री को एक विशेष महत्व के साथ में उसको लिखने की कोशिश की गई, उसके अंदर में जो उसकी खासियत थी उसको दर्शाने की कोशिश की गई, ठीक है, बाकी को कमियां निकालने की कोशिश की जाती है राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के अंदर में। संप्रदायवादी प्रवृत्तियां क्या थी, संप्रदायवादी इतिहास लेखन क्या था, ये भी एक टॉपिक रहता है। मार्क्सवादी दृष्टिकोण के ऊपर में तीन क्वेश्चन बनकर आ सकते हैं, जिसमें आ जाता है भारत के राष्ट्रवाद पर मार्क्सवादी इतिहास लेखन क्या कहते हैं, ठीक है, डीडी कोसाम्बी ने मार्क्सवादी इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखा, डीडी कोसाम्बी की विचारधारा क्या थी, ठीक है, ये भी एक भारतीय इतिहासकार थे डीडी कोसाम्बी, तो डीडी कोसाम्बी का भी एक कई अलग से कई बार पूछ लिया जाता है, डीडी कोसाम्बी के भारतीय मार्क्सवादी इतिहास लेखन के बारे में बताइए, ठीक है। भारत के अंदर में नव जागरण का जो समय था, जहाँ पे नव जन जागृति हो रही थी, भारत के अंदर में लोगों का ज्ञान आ रहा था, नव जागरण जिसे पुनः जागरण हुआ था, ज्ञानोदय हुआ था, उसी तरह से नव जागरण का जो काल था उसके अंदर में किस तरह से इतिहास लेखन चला, इसके बारे में भी टॉपिक रहते हैं इस यूनिट के अंदर में। अगला जो चैप्टर है इस यूनिट का, इंपॉर्टेंट चैप्टर है कैम्ब्रिज स्कूल। भाई कैम्ब्रिज स्कूल है क्या? कैम्ब्रिज स्कूल में एक इतिहासकारों का समूह जो अलग अलग टॉपिक पे अपनी टिप्पणी करते हैं। एक तरह से जो उनका झुकाव देखने के लिए मिल दिखता है वो अंग्रेजों की तरफ झुकाव ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, अंग्रेजों की तरफ उनका झुकाव ज़्यादा था, ठीक है। जो उपनिवेशिक काल के अंदर में जो भी कार्य किए गए उसको अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो कैम्ब्रिज स्कूल के अंदर में जो इतिहासकार थे वो कहीं ना कहीं पूर्व उपनिवेशिक अधिकारी के तौर पर ही थे, ठीक है, जो उसके अंदर में अपनी धारणाएँ व्यक्त कर रहे थे, अपनी विचारधारा को रख रहे थे सामने, ठीक है, समझ में आता है। तो इसके अंदर में अभी बहुत सारे बच्चों ने वाला टॉपिक पर पूछा भी है मुझसे कि किस तरह से करना है, क्या करना है। तो पहले से वीडियो मैंने डाल रखी है, बट एक लड़की ने पूछा मुझसे कि इसके अंदर में इतिहास के पर्सपेक्टिव नहीं बता रखा मैंने जो वीडियो के अंदर में, तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। आप अगर अपनी बुक में देखोगे तो कुछ इतिहासकारों का नाम दे रखा है जो पूर्व अधिकारी थे, ब्रिटिश अधिकारी थे, ठीक है, उनके बेसिस पे आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि क्या रहा कैम्ब्रिज स्कूल की अवधारणा, ठीक है, समझ में आता है। अगला जो यूनिट है हमारा, जिसमें हम बात करते हैं भारतीय इतिहास लेखन के विभिन्न दृष्टिकोण के बारे में, विषय टू के बारे में, जहां पर हम देखते हैं कि जो टॉपिक्स हैं छः सात चैप्टर बनकर आते हैं इस पूरे यूनिट के अंदर में। सबसे पहला टॉपिक आता है जनोमुखी इतिहास क्या है। जनोमुखी इतिहास क्या होता है भैया, टॉपिक बड़ा अजीब है बट क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट बनता है और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके Exam के अंदर में। इजी टॉपिक है। जनोमुखी इतिहास मतलब क्या, आम जनता का केंद्र बिंदु में मानकर। अभी तक जितने भी इतिहास आपने पढ़ा ना, मौर्य साम्राज्य के अंदर में मतलब राजा को केंद्र बिंदु में मानकर किया, मुगल काल के अंदर मुगलों को केंद्र बिंदु मानकर किया, ठीक है। आप अगर औरंगजेब के बारे में पढ़ो, किसी के बारे में पढ़ो, तो किसी न किसी को केंद्र बिंदु मानकर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। औपनिवेशिक काल के अंदर में जो अंग्रेज थे उनको केंद्र बिंदु मानकर पढ़ रहे हैं। पर आम जनता का इतिहास क्या है, मेरी जिंदगी कैसी है, उसकी जिंदगी कैसी है, उसके ऊपर में इंपैक्ट कैसा पड़ रहा है, किस तरह से वो रह रहा है, वो किस तरह का लाइफ चल रहा है, उसके बारे में कौन बताएगा, तो उसको हम जनोमुखी इतिहास के अंदर में पढ़ते हैं, जिसके अंदर में आम जनता को केंद्र बिंदु मानकर लिखा जाता है, ठीक है। निम्न वर्गीय प्रसंग क्या है, निम्न वर्गीय इतिहास क्या है, निम्न वर्गीय का सबाल्टर्न अध्ययन, सबाल्टर्न अध्ययन या सबाल्टर्न स्टडीज क्या है, ठीक है, रंजीत गुहा की विचारधारा क्या है। इस तरह से अगर क्वेश्चन बनकर आता है ना, तो आपका चैप्टर नंबर, इस यूनिट का चैप्टर नंबर 25 है, सेकंड चैप्टर, जहां पर आता है निम्न वर्गीय इतिहास क्या है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रंजीत गुहा के द्वारा लिखा गया निम्न वर्गीय इतिहास। रंजीत गुहा ने इसके ऊपर अपनी विचारधारा व्यक्त करी, ठीक है, तो सबाल्टर्न अध्ययन या निम्न वर्गीय इतिहास, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है इस यूनिट का। इसके बाद आपका आता है धार्मिक आर्थिक इतिहास क्या है, किस तरह से आर्थिक इकोनॉमिक इतिहास लिखा गया, भारत का आर्थिक इतिहास किस प्रकार का वो बताइए। उपनिवेशिक काल में आर्थिक इतिहास क्या था वो बताइए। राष्ट्रवादी जो था, मतलब राष्ट्रवादी द्वारा किस तरह से आर्थिक इतिहास लिखा गया, जो राष्ट्रवादी इतिहासकार थे उन्होंने आर्थिक इतिहास किस प्रकार से लिखने की कोशिश करी, किस प्रकार से लिखा, ये एक टॉपिक रहता है। उसके बाद में आप बात करोगे इसका अगला फोर्थ चैप्टर जो बनता है, ट्वेंटी सेवन चैप्टर जो आता है, उसमें किसान और मजदूर के टॉपिक को हम क्लियर करते हैं। कुछ खास टॉपिक नहीं बनते, पर किसान और मजदूर में से क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद में चैप्टर नंबर 28 जहाँ पे जाति, जनजाति और लिंग भेद जैसे टॉपिक्स को हम कवर करते हैं। चैप्टर नंबर 29 जहाँ पे हम धर्म और संस्कृति के बारे में पढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 30 जो हमारा लास्ट चैप्टर है इस यूनिट का, जहाँ पे हम पर्यावरण और विज्ञान के प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ते हैं। अगर आप पूरे बुक को अगर डिटेल में एनालाइज करो तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका यूनिट रहता है यूनिट नंबर फर्स्ट, जहाँ पर हम तीनों जो आइडियोलॉजीज थी, अवधारणा थे, उसके बारे में हम पढ़ते हैं।
फिर उसके बाद में आप आगे बढ़ के चलोगे तो वहाँ पे चीनी परंपरा या फिर यूनानी रोमन परंपराएं थी, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। किस तरह से इतिहास लिखा जा सकता है प्राचीन भारत का, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं। फिर यहाँ पे आपका यूनिट फोर के अंदर में आप आ जाओ तो प्रत्यक्षवादी हो गए, शास्त्रीयवादी इतिहास लेखन हो गया, अनाल स्कूल हो गया, ठीक है, कैम्ब्रिज स्कूल हो गया, ठीक है, जनोमुखी इतिहास हो गया, ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट रहते हैं। मार्क्सवादी दृष्टिकोण हो गया, उत्तर आधुनिकतावाद का टॉपिक रहता है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपका पूरा चैप्टर जो पूरी बुक है वो मैंने आपको समझा दी, टॉपिक्स उसके बता दिए, कहाँ पे कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है ये बता दिया, टॉपिक का मतलब क्या है ये बता दिया मैंने। अब आप इसकी स्टडी कैसे कर सकते हो, देखो टाइम बहुत कम है, आज आठ जून हो गया, कल नौ जून को आपका M A history M H I zero three का Exam है। आपके पास ज़्यादा समय नहीं कि आप उसको बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ सको, ठीक है। इस वीडियो का यूज़ आप बस इतना के लिए कर सकते हो कि आप पूरे बुक को डिटेल में समझ सकते हो कि किस यूनिट में क्या चीज़ें पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है, बस उसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते। आपको इस समय पढ़ना क्या है, आपको The E Nub के ऊपर में जाना है, यूट्यूब पे जाओ, The E Nub सर्च करो, The E Nub सर्च करोगे और उसके MHI 03 की एक वीडियो पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, उस प्लेलिस्ट को जरूर देखो। अगर आप उस प्लेलिस्ट को देखोगे तो उसके अंदर में बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं आपके जो MHI 03 के, वो मैंने कवर करवा रखे हैं अलग से, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियोस मैंने बनवा रखी हैं, वो आपको हेल्प करने वाली हैं, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे तो सामान्यीकरण क्या है, पूरा एक अलग से पंद्रह मिनट की वीडियो है, कारण कार्य संबंध क्या है, वस्तु परखता क्या है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, रानकेवादी की विचारधारा क्या है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होती है, रानकेवादी की विचारधारा, ठीक है। तो इन सभी टॉपिक्स को ना मैंने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे कवर करवा रखा है, ठीक है। जनोमुखी इतिहास क्या है उसके बारे में बता रखा है, सबाल्टर्न अध्ययन क्या है, कैम्ब्रिज स्कूल की अवधारणा क्या है ये बता रखा है, ठीक है। और कुछ पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स को भी सॉल्व करवा रखे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा यूजफुल वीडियो होने वाली है आप सभी व्यूवर्स के लिए। अगर आप इसको सही तरीके से देखते हो, सही तरीके से समझने की कोशिश करते हो, तो बहुत ज़्यादा यूजफुल वीडियो होने वाली है। दोस्तों अगर मैं साथ में बात करूँ तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी व्यूवर्स के लिए क्या रहता है, ये एक घंटे अठारह मिनट का जो लास्ट फाइव ईयर की वीडियो है ना, ये वीडियो आपके लिए ब्रह्मास्त्र के तौर पर काम कर सकती है। आप इस वीडियो को प्ले करो, प्ले करने के बाद एक घंटे अठारह मिनट की ना, एक घंटा अठारह मिनट आप पूरा दो प्रॉपर वॉच करो। आपको इस वीडियो को ऑलमोस्ट तीन बार देखना है। पहली बार में पूरा वीडियो देख लो, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट लगे आप उसको नोट डाउन करते जाओ। सेकंड टाइम में आप आपने जो भी फर्स्ट टाइम में नोट किया, मतलब जो भी आपको लगा ना ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे ऐसे बताया सर ने, आपने नोट कर लिया। उसके बाद में आप बुक पढ़ो, बुक पढ़ने के बाद एक बार दोबारा वीडियो देखो, उससे बुक में से जो भी पॉइंट आपने मैच किया उसको आपने यहाँ पे काउंट कर लिया, हाँ ऐसे ऐसे ये वाला बना। फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर का पूरा आपका एक आपका पूरा लेखा जोखा हो जाएगा कि किस तरीके से आपका क्वेश्चन आ रहे हैं, वो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद में इतना सब कुछ हो जाता है ना आपका, इतना सब कुछ आपने कर लिया, तो लास्ट में एक बार और देखो जिससे आप पूरे पॉइंट्स को मिला पाओगे कि हाँ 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 ये चीज़ें ऐसी है या नहीं है। और Exam से थोड़ी देर पहले देख लो। इतना भी अगर करके जाते हो ना तो आपका ऑलमोस्ट अच्छे नंबर बनेंगे, अच्छे नंबर से आप पास हो सकते हो, अच्छे नंबर आपके MA History के अंदर में आ सकते हैं, MHI 03 के अंदर में आ सकते हैं, हिस्टोग्राफी के अंदर में आप अच्छे नंबर ला सकते हो, ठीक है। इस चीज़ की गारंटी मेरी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. आप सभी का जिनका कल Exam है उन सभी का ऑल द बेस्ट मेरी पूरी दीन The E Nub की टीम की तरफ से, मेरी तरफ से।
और बस The E Nub के साथ जुड़े रहिए। आपका जो भी Exam है हम आपकी कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी आपके Exam को क्लियर करवा सके और अच्छे नंबर आपके आ सके। Bye bye, take care, all the best.